jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे।
Jharkhand में साठ हजार सीट पर नियुक्त होंगे सहायक आचार्य। Jharkhand में प्राथमिक व मध्य विद्यालय में अब तीन कैडर के शिक्षक होंगे। प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में अब तक पारा शिक्षक और सहायक शिक्षक कार्यरत थे। शिक्षा विभाग द्वारा अब नया पद सृजित किया गया है। शिक्षकों का नया पद सहायक आचार्य के नाम से जाना जाएगा। बता दें, अब सहायक अध्यापक, सहायक आचार्य व सहायक शिक्षक तीन कैडर के शिक्षक विद्यालयों में होंगे। सीधी नियुक्ति सहायक आचार्य के पद पर की जाएगी। राज्य में सहायक आचार्य के साठ हजार पद सृजित किए जाएंगे। इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। सहायक आचार्य के पद पर नियुक्ति के लिए नियमावली भी तैयार कर ली गई है। पुराने केस की जांच में रुचि नहीं ले रहे Ranchi के थानेदार। राजधानी के शहरी क्षेत्र के थानों में दर्ज पुराने केस के अनुसंधान में थानेदार दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं। इसे लेकर सिटी एसपी अंशुमान कुमार ने थाना व ओपी प्रभारियों से पत्राचार किया है। कहा है कि पूर्व में कई बार निर्देश के बाद भी पुराने केस पर कार्रवाई नहीं हो रही है। वैसी प्राथमिकी जिसमें अनुसंधान की मृत्यु हो गई है, उस केस का प्रभार थानेदार स्वयं ग्रहण करेंगे और निष्पादन करेंगे। Jharkhand के पूर्व मंत्री योगेंद्र व उनकी पत्नी को छः छः माह की सजा। Jharkhand के पूर्व मंत्री योगेंद्र साव और उनकी पत्नी निर्मला देवी को Ranchi की अदालत ने छः छः माह की सजा सुनाई है। इन पर कोर्ट ने पाँच पाँच हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। ये मामला आंदोलन के दौरान मारपीट से जुड़ा हुआ है। Ranchi सिविल कोर्ट में शनिवार को विशाल श्रीवास्तव की अदालत ने उन्हें दोषी करार देते हुए सजा का ऐलान किया। बता दें, कुल आठ लोगों को सजा सुनाई गई है। Ranchi सदर अस्पताल में मेडिकल स्टाफ की भारी कमी। सदर अस्पताल में हर माह लगभग पच्चीस हजार मरीज इलाज कराने आते हैं। कोरोना संक्रमण थमने के बाद अस्पताल में गायनी, मेडिसिन, पीडियाट्रिक, आर्थो विभाग और इमरजेंसी में मरीजों की संख्या में काफ़ी इजाफा हुआ है। दूसरी ओर स्वास्थ्य कर्मियों की संख्या में कमी आई है। मानव संसाधनों की कमी के कारण मरीजों को इलाज कराने में परेशानी हो रही है। बता दें, अस्पताल में डॉक्टर सहित अन्य मेडिकल स्टाफ की भारी कमी है। कोरोना के दौरान सदर अस्पताल में आउटसोर्सिंग एजेंसी के माध्यम से रखे गए 326 कर्मियों को पहले ही हटा दिया गया था। रिम्स में अभी भी नहीं लगी genome sequencing machine. Corona virus के नए वेरिएंट एक्स ई ने भारत में दस्तक दे दी है, लेकिन राज्य में नए वेरिएंट की पहचान के लिए अभी जीनोम सीक्वेंसिंग लैब तैयार नहीं हो पाया है। रिम्स के एकेडमिक भवन के पाँचवें तल्ले पर लगी जीनोम सीक्वेंसिंग लैब तैयार ही किया जा रहा है। इसे पूरी तरह तैयार होने में 15 से 20 दिन का समय लगने का संभावना है। वहीं जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन का दूसरा पार्ट भी आना बाकी है। इसके आने में भी 15 से अधिक दिन का समय लगेगा। ऐसे में अप्रैल के अंत या मई के प्रथम सप्ताह से नए वेरिएंट की पहचान राज्य में हो सकेगी। बता दें, एनएचएम द्वारा वर्ष 2021 के दिसंबर में जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन के आधे पार्ट के लिए निविदा निकाली गई थी। Jharkhand में गहरा सकता है कोयला का संकट। ललपनिया स्थित टीवीएनएल के तेनुघाट थर्मल पावर स्टेशन में कोयला संकट का असर पड़ने लगा है। यहाँ सिर्फ दो दिनों का ही स्टॉक बचा है, जबकि केंद्रीय विद्युत प्राधिकार की गाइडलाइन का है कि पावर प्लांटों के पास कम से कम 20 दिनों का स्टॉक हो, ताकि विपरीत परिस्थितियों में उत्पादन प्रभावित न हो। इधर डीवीसी के कोडरमा, मैथन व चंद्रपुरा थर्मल पावर स्टेशन में फिलहाल 20-20 दिनों के लिए कोयला का स्टॉक है। डीवीसी के अधिकारियों ने बताया कि डीवीसी के प्लांट में अभी कोयला का संकट नहीं है। Ranchi में दो युवतियों के साथ सात ने किया सामूहिक दुष्कर्म, छह गिरफ्तार। तुपुदाना क्षेत्र स्थित भगवान होटल के पास दो सहेलियों से छह आरोपियों ने सामूहिक दुष्कर्म किया। घटना गुरुवार देर रात की है। इसे लेकर धुरवा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। घटना के चंद घंटे के अंदर छह आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया है। 25 विद्यार्थियों को मिलेगी विदेश में पढ़ाई के लिए छात्रवृत्ति। मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना 2020 के तहत अब एससी, एसटी, ओबीसी और अल्पसंख्यक विद्यार्थियों को भी राज्य सरकार विदेश में पढ़ाई के लिए छात्रवृत्ति देगी। कुल 25 विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति दी जाएगी। इसे लेकर संबंधित याचिका योजना प्राधिकृत समिति के पास मंजूरी के लिए भेजी गई है। पूर्व में केवल 10 एसटी विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति दी जा रही थी, फिर सरकार ने इसमें एससी, ओबीसी और अल्पसंख्यक विद्यार्थियों को लाभ देने की घोषणा की। dumka में साहित्य महोत्सव। Jharkhand की उपराजधानी dumka के राजकीय पुस्तकालय में आज से दो दिवसीय साहित्य महोत्सव शुरू हो गया है। इस कार्यक्रम में देश के बेहतरीन लेखक संवाद कर रहे हैं। dumka जिले में शिक्षा एवं साहित्य को बढ़ावा देने के उद्देश्य से साहित्य महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। लेखक और साहित्यिक आलोचक चंद्रहास चौधरी राजकीय पुस्तकालय में आयोजित होने वाले साहित्य महोत्सव में आज साढ़े तीन बजे उपस्थित लोगों से मुखातिब होंगे। लोहरदगा में छह दिनों बाद इंटरनेट सेवा बहाल। Jharkhand के लोहरदगा जिले में छह दिनों के बाद इंटरनेट सेवा बहाल हो गई है। फिलहाल स्थिति सामान्य बनाने में प्रशासनिक अमला जुटा हुआ है। बाहर जिलों से आए पुलिस के अधिकारी और जवान अभी भी यहां तैनात हैं। इस तरह सुरक्षा के कड़े इंतजाम हैं। आपको बता दें कि रामनवमी शोभा यात्रा के दौरान हिंसक झड़प के बाद स्थिति नियंत्रित करने के लिए पिछले 10 अप्रैल 2022 से इंटरनेट सेवा बाधित थी। अब धीरे धीरे सामान्य हो रही है।
Jharkhand में पंचायत चुनाव पहले चरण में सोलह हजार सात सौ सत्तावन पदों पर मतदान। Jharkhand में हो रहे पंचायत चुनाव के पहले चरण में कुल सोलह हजार सात सौ सत्तावन पदों के लिए मतदान होगा। इसमें ग्राम पंचायत सदस्य के चौदह हजार उनासी, मुखिया के ग्यारह सौ सत्ताईस, पंचायत समिति सदस्य के चौदह सौ पाँच व जिला परिषद सदस्य के एक सौ छियालीस पद शामिल हैं। बता दें इनमें से चौहत्तर सौ बहत्तर पद अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं। वहीं अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित पदों में से ग्यारह सौ निन्यानवे पुरुषों और छः सौ तिरसठ महिलाओं के लिए आरक्षित है। केंद्रीय मंत्रियों के Jharkhand दौरा पर रोक लगाने की मांग। झामुमो और कांग्रेस नेता ने राज्य निर्वाचन आयोग से शनिवार को मुलाकात की। इन नेताओं ने आरोप लगाया कि Jharkhand पंचायत चुनाव को प्रभावित करने के लिए केंद्र सरकार और भाजपा ने योजनाबद्ध तरीके से Jharkhand के गांवों के दौरा का कार्यक्रम बनाया है। गांव में जानबूझकर तरह-तरह के कार्यक्रम रखे गए हैं। झामुमो नेता सुप्रियो भट्टाचार्य और विनोद पांडे ने कहा कि Jharkhand पंचायत चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा आदर्श आचार संहिता लगाया गया है। केंद्रीय मंत्रियों के आने से उनके कार्यक्रमों में भाजपा के नेताओं और कार्यकर्ताओं की भागीदारी होगी। चतरा में 43 केजी अफीम के साथ तीन गिरफ्तार। चतरा जिला पुलिस ने अफीम तस्करों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करते हुए 43 केजी अफीम के साथ तीन तस्करों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार तस्करों में गेंदालाल सिंह, दिलीप कुमार व उपेंद्र कुमार शामिल हैं। यह जानकारी एसडीपीओ अविनाश कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी। उन्होंने बताया कि पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन को गुप्त सूचना मिली थी कि कुछ अंतर्राष्ट्रीय अफीम तस्कर राजपुर थाना क्षेत्र में सक्रिय हैं। पन्ना लाल को मिलेगा सरकारी योजनाओं का लाभ। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के आदेश के बाद त्रिकुट रोपवे हादसा में लोगों की जान बचाने वाले देवघर स्थित बलडीहा निवासी पन्ना लाल के घर शौचालय निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री को सूचित करते हुए देवघर के उपायुक्त ने बताया कि मामले को संज्ञान में लेते हुए संबंधित अधिकारी को जांच करते हुए पन्नालाल को आवश्यक सभी योजनाओं से जोड़ने का निर्देश दिया गया है। ऑनलाइन रेल टिकट सेवाएं बंद। रेल यात्रियों के लिए बुरी खबर है। बता दें शनिवार देर रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से रविवार सुबह पाँच बजे तक भारतीय रेल की ई टिकट के साथ साथ तमाम ऑनलाइन सेवाएं बंद रहेंगी। इसका असर बिहार, Jharkhand समेत देश भर के लगभग एक दर्जन से अधिक राज्यों में रहेगा। ऑनलाइन टिकट के साथ साथ रेलवे स्टेशन के करंट टिकट काउंटर से भी टिकट बुक नहीं होंगे। ऑनलाइन पूछताछ समेत दूसरी सभी ऑनलाइन सेवाओं पर भी इसका असर रहेगा। धन्यवाद।